ये मैं नी जान्या नेपाल राम्रो लागो ये गढ़वालमा। फौजी छुट्टी आन्या हो उनका बक्सा फान्या हो। फौजी छुट्टी आन्या हो उनका बक्सा फान्या हो। घर पहुँच के सुबेदार साहब घर पहुँच के सुबेदार साहब दारू खूब हुजूर दारू खूब पिलान्या हो।
हमारे यहाँ उत्तराखंड में नेपाल के बहुत लोग रहते हैं, जो कि नेपाल के डोटली ज़िले से कुछ ज़्यादा लोग रहते हैं। हालाँकि डांग साइड से भी कुछ लोग हैं और इनकी संख्या छः लाख से आठ लाख तक हो सकती है। तो जो ऊपर पहाड़ों में, हमारे पहाड़ों में जो लोग रहते हैं, वो खेती का काम करते हैं वहाँ पे, और जो नीचे देहरादून साइड में जो रहते हैं, वो लगभग स्टैंडर्ड क्वालिटी के नेपाली हैं। और जो इधर रहते हैं, खेती करते हैं, ये लोग स्टैंडर्ड क्वालिटी के नहीं हैं। इसीलिए इन्हीं को देख के ये गाना बनाया गया था, जिसने नेपालियों को स्वाभिमान को बहुत चोट पहुंचाई। अब गाना बनाने वाले बेवकूफ़ लोग होते हैं, वो नहीं समझते हैं कि ऐसे गानों से एक दूसरे देश की जनता आपस में नफ़रत पैदा हो जाती है एक दूसरे की जनता में। जैसे बिहार में भी एक बार कुछ गाना गाया गया था, जो गाना बहुत ही घटिया क्वालिटी का था। तो दोस्तों, ऐसे गाना के लिए सॉरी, अब हमने तो गाया नहीं है, लेकिन कभी वो गायक मिलेगा उससे सवाल ज़रूर पूछा जाएगा मेरी तरफ से कि इतना घटिया गाना क्यों गाया, नेपाल के स्वाभिमान को चोट पहुंचाने वाला गाना उसने क्यों गाया। गढ़वाल में जो डोटली ज़िले के लोग हैं, इसलिए वहाँ पे सब नेपालियों को डोटली डोटियाल ही समझा जाता है। वो सोचते हैं कि सारे के सारे नेपाली लोग डोटियाल ही होते होंगे और ऐसे ही खेती करके अपना रोज़गार चलाते होंगे। गढ़वाल के जो लोग हैं वो नेपालगंज या डोटली ज़िले या दारचूला तक ही जाते हैं, उससे आगे नहीं जाते हैं। उससे आगे का नेपाल उन्होंने नहीं देखा है। ठीक है, उससे आगे का नेपाल है वो काफ़ी अच्छा है, मैंने देखा है, लेकिन हमारी तरफ जो नेपाल है वो अच्छा नहीं है, वो उतना स्टैंडर्ड नहीं है। हालांकि वो मैंने भी ढंग से नहीं देखा है, लेकिन सही से नहीं कह सकते हैं। मैंने आगे भी नेपाल, पूरा नेपाल भी ढंग से नहीं देखा है, बहुत कम देखा है, लेकिन आगे मुझे कुछ ठीक लगा। हालांकि गरीब और अमीर हर ज़िले में होते हैं, हम नहीं कह सकते हैं कि डोटली ज़िला ज़्यादा गरीब होगा, लेकिन वहाँ के लोग हमारे यहाँ ज़्यादा हैं, इसलिए वहाँ के लोगों को गरीब समझा जाता है। उत्तराखंड के लोग नहीं जानते हैं कि नेपाल में हमारी जाति के लोग भी रहते हैं, जैसे पंत, पौड़ियाल, पोखरियाल, रावत, भंडारी, बिष्ट, जोशी, मतलब जो ब्राह्मण क्षत्रिय लोग हैं। तो उत्तराखंड के लोग सोचते हैं कि नेपाल में केवल राई, मगर, लिम्बू, गुरुंग ही रहते हैं। वो नहीं जानते हैं कि हमारी जाति के लोग भी नेपाल में रहते हैं। वैसे उत्तराखंड में नेपाली आदमी बहुत अच्छे से अपना जीवन जीते हैं, किसी प्रकार की कोई हेपहा प्रवृत्ति नहीं है हमारे यहाँ पे। और इतने अच्छे से नेपाली लोग रहते हैं कि वहाँ खेती करके सब्ज़ी उगा के अच्छा पैसा वो लोग कमा लेते हैं। हम आपको कुछ दिन बाद दिखाएँगे, जाएँगे अपना खेतों की तरफ़ जाएँगे हम लोग तो आपको वीडियो बना के दिखाएँगे कि वहाँ पे नेपाली लोग कितनी खेती करते हैं और उनसे पूछेंगे कि कितने रुपए का वो सालाना या छमाही या हर फ़सल बेचते हैं। मतलब मेहनत करते हैं, अपना काम करते हैं, मेहनत करते हैं, पैसा कमाते हैं, कोई बेईमानी का काम नहीं करते हैं अच्छा ईमानदारी का ही काम करते हैं। तो इस गायक की तरफ़ से सॉरी और तो हम क्या बोल सकते हैं।